घर छोडे घरी नहीं जी हाँ घरी पबनी जो है वो कहा मनाया जाता है वो भी मैं बताओंगी और ये साल में कितना मनाया जाता है क्या प्रषाद बनता है वो सारी बाते आज के वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कैसे हो आप लोग आप लोग बहुत अच्छे होंगे अगर आप मेरे चैनल पे पहली बारा आए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे नीचे बैल अकने से प्रेस चरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालू उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपक करता है तो ये सारे मिथलानी ही करती है और ये साल में दो बार मनाया जाता है और एक कौन-कौन सा है वो मैं बता देती हूं जी हां एक सावन में सौनी घरी होता है और एक मगी घरी होता है अभी जो टाइम चल रहा है सावन का तो इसमें दो सुकलपक्ष और कृष्ण पक् करती हैं वो बुद्वार को करती है जी हां किलियर हो गया होगा और इस बार जो है बुद्वार को पर रहा है जी हां 23 को जो है वो घरी पर रहा है तो आप इस दिन घरी कर सकती है और इसमें प्रशाद क्या बनता है जी हां इसका नियम क्या है वो भी मैं बता देती हूं तो को परब करने से एक दिन पहले नहा काय किया जाता है जो पवनेटिन होती है वो एक दिन पहले जी हां नहा काय करती है बालद होती है नाकुन कारती है पूरी तरह से अपने आपको श्रक्ष करती है और दूसरे रोज जी हां पृषाद बनता है तो पृषाद में जो है वो चने क जो है वो मैदा भी मिलाया जाता है और प्रोपर घी में बनाया जाता है और ये तूटे ना जी हाँ ये जो है रोट तूटता नहीं है इसको धीरे धीमी आज पे पकाया जाता है और बहुत बारिकी से बनाया जाता है इसको साथ में खीर बनाया जाता है और साम को जी हाँ पूरे एक धोती का पाग बनाया जाता है ये मैं पूजा इसलिए आप लोग को अच्छे से बता रही हूँ क्योंकि ये मेरे माईके में होता है घरी पवनी और इसमें जो है दही का जी हां रात में साम को पूजा होता है उसके बाद ये जो पाग इसका जो पुशाद है वो घर से बाहर नहीं निकाला जाता है जी हां घर में जो घर के जो मेंबर हैं वही जेंस और लेडिस सब कोई खाते हैं उसके बाद उन चालिस जी हां एक सोरे पूरी बनाया जाता है और उसके बाद इसमें जी हां सावन में जो सौनी घरी में जो है वो गिनहारी का साग जो है वो चरहने का महत्व है और वो चहरता है मैं अपनी दादी को देखती थी बच्पन में करते हुए उसके बाद मम्मी को देखती थी उसके बाद जी हां पूजा का जो नियम है वो और जितने भी स्वहागी ने उनको तेल सिंदुर किया जाता है, और जितने भी जेन से हैं, बच्चे हैं, सब को ठीका किया जाता है, और पूजा करने के बाद 10 से 15 मिनट तक के लिए, जी हाँ वो जो पूजा का घर है, उसको बंद कर दिया जाता है, फिर तीन बार ताली बजाई जाती है, और उसके बाद पूजा कर रूम खोला जाता है, फिर उस रगगा जाता है, कोई भी चीज में उस रगग के उठाया जाता है प्रशाद को, और एक प्रशाद जो होता है जी हाँ सुबह में वही प्रशाद चरहाया जाता है और उसके बाद सारे लोग खाते हैं तो वो चीज नेक्ष डे होता है और जी हाँ जब प्रशाद ज्यादा हो जाता है तो उसको घर से बाहर नहीं निकाला जाता है तो उसको जो है उस प्रश था घड़ी पवनी का जी हां मैं आभी सौनी घड़ी के बारे में बताई कैसा लग आप सभी को हमारा ये घड़ी पवनी घड़ी पर्व वीडियो प्लीज कमेंच करके जरूर बताईएगा अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक सब्सक and share करना बिलकुल न भूलना थांक्स पूर वाचिंग कीप सबूर्ट